23 जून भारत के लिए काफी ऐतिहासिक साबित हुआ। 23 जून को अमेरिका में पीएम मोदी भारत का डंका बजा रहे थे तो पटना में विपक्ष के नेता मोदी हटाओ संकल्प ले रहे थे। विपक्ष की इस बैठक में Congress अपनी जमीन तलाश रही थी। भारत के विपक्षी दल चाहते हैं कि 2024 में होने वाले आम चुनावों में मोदी को प्रधानमंत्री के पद से हटा दिया जाए। इसके लिए 23 जून को 15 विपक्षी दलों के नेता बिहार की राजधानी पटना में एकत्रित हुए थे। बिहार में मौजूदा समय में जेडीयू और RJD की संयुक्त सरकार है, इसलिए विपक्षी दलों की बैठक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सरकारी आवास पर हुई। विपक्षी दल पीएम मोदी को हटाने का संकल्प ले, यह लोकतंत्र की खूबसूरती है, लेकिन सवाल उठता है कि विपक्ष की एकता में Congress का क्या होगा। 23 जून की बैठक में Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी भी उपस्थित रहे। Mamta बनर्जी, एम के स्टालिन, अखिलेश यादव, उद्धव ठाकरे, शरद पवार, महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला, Arvind Kejriwal, भगवंत मान जैसे नेताओं ने भी अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई। सब जानते हैं कि पश्चिम बंगाल में Mamta बनर्जी, दिल्ली और पंजाब में Arvind Kejriwal ने Congress को हराकर ही सत्ता हासिल की है। 20 जून को ही केजरीवाल ने राजस्थान के श्री गंगानगर में Congress को हराने की घोषणा की है। केजरीवाल ने भाजपा के साथ-साथ Congress को भी भ्रष्टाचारी बताया है। अब जब मोदी के खिलाफ संयुक्त विपक्ष बनाया जाएगा तो क्या Mamta बनर्जी और Arvind Kejriwal जैसे नेता Congress के साथ कोई समझौता कर लेंगे? यदि Congress के साथ समझौता करते हैं तो फिर उनके दलों का क्या होगा? देश में जिन राज्यों में क्षेत्रीय दल सत्ता में हैं, उन्होंने Congress को ही हराया है। ऐसे में सवाल है कि भाजपा को हराने के लिए विपक्ष हर मोर्चे पर समझौता करने को तैयार है।
विपक्षी एकता नहीं रहता तो टोटल 18 प्रतिनिधि, 18 अलग-अलग पार्टी के 18 प्रतिनिधि उस विपक्षी एकता की बैठक में आए थे और बैठक बहुत शांतिपूर्वक हुआ और बहुत ही मतलब पॉजिटिव हुआ, जिसमें कि सब लोगों ने अपने अपनी राय दी। राय देके और उसमें सबका एक ही सहमति था कि हम लोग सब मिलके इस बार 2024 का जो चुनाव है उसमें सब लोग मिलके और सब एक साथ होके चुनाव लड़ गए।
देश के अंदर विपक्षी एकता बनाने की ओर हम लोग हैं, विपक्षी एकता बनेगा और आने वाले दिन में 2024 में मोदी को सत्ता गंवाना पड़ेगा। देश की जनता गुस्से में है, देश की जनता उनके जो 9 साल की जो कुशासन है उसे देश से उब चुकी है। इसलिए देश के वैसे भी जो पार्टियां हैं जो विपक्षी एकता बनाने में अगर बाधक बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं तो आने वाले दिन में जनता को जवाब उनको भी देना पड़ेगा।
Arvind Kejriwal भले ही राहुल गांधी के साथ विपक्ष की बैठक में शामिल हुए हों, लेकिन केजरीवाल ने राजस्थान की सभी 200 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने की घोषणा की है। गुजरात में भी केजरीवाल ने सभी सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए थे।
इससे गुजरात में Congress का सूपड़ा साफ हो गया। जानकारों की माने तो केजरीवाल ने 23 जून की बैठक में इसलिए उपस्थिति दर्ज कराई ताकि दिल्ली में केंद्र के अध्यादेश पर Congress का साथ लिया जा सके। हालांकि दिल्ली Congress के नेता पहले ही केजरीवाल का विरोध कर चुके हैं। सवाल ये भी है कि यदि Congress अध्यादेश का विरोध नहीं करेगी तो फिर केजरीवाल विपक्ष के एजेंडे में शामिल क्यों होंगे? गुजरात में केजरीवाल को जो वोट मिले उसी का परिणाम है कि आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला है। राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिलने के बाद केजरीवाल भी प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं। नीतीश कुमार, Mamta बनर्जी जैसे नेता भी प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं। मोदी को हटाने के लिए विपक्षी दल पाकिस्तान परस्त महबूबा मुफ्ती और उमर अब्दुल्ला के साथ बैठने को भी तैयार हैं। वहीं इस बैठक में अखिलेश यादव, शरद पवार, उद्धव ठाकरे जैसे नेताओं ने भाग लिया। यूपी में Congress के वोट अखिलेश यादव ने ही हड़पे हैं। इसी प्रकार महाराष्ट्र में Congress के वोट लेकर ही शरद पवार मजबूत स्थिति में हैं। Mamta बनर्जी ने तो Congress से निकलकर पश्चिम बंगाल में Congress का सफाया कर दिया। आज बंगाल में Congress का एक भी विधायक नहीं है। विपक्षी एकता में Congress की भूमिका ही महत्वपूर्ण होगी। मौजूदा समय में भी लोकसभा में Congress के उनचास सांसद हैं, जबकि दूसरे नंबर पर तमिलनाडु के डीएमके का नंबर है। डीएमके 24 और तीसरे नंबर पर Mamta बनर्जी के 24 सांसद हैं।
सीटों की जहां तक जब हम साझेदारी में बात करते हैं, जब हम साझेदारी की पहल करते हैं तो उसमें हिस्सेदारी मायने नहीं रखता। बात है इस देश में लोकतंत्र को बचाने का, बात है इस देश के संविधान को बचाने का, बात है इस देश के संवैधानिक संस्थाओं को सुरक्षित रखने का, बात है कि इस देश की बेटियां जो सिसकियां ले रही है भारतीय जनता पार्टी के कारनामों से, उन बेटियों की आबरू को बचाने का।
पटना में हुए विपक्षी एकता के समीकरण में Congress एक बेचारे की तरह नजर आ रही है, क्योंकि देश से जनाधार समाप्त होता देख किसी भी स्थिति में Congress समझौता करने को तैयार है। Congress की इस हालत पर आज भाजपा चुटकी ले रही है। भाजपा इस विपक्षी बैठक से घबराने के बजाय Congress के बेचारेपन पर तंज कस रही है।
पटना आकर के वो पॉलिटिकल पर्यटन करने के लिए आए, पॉलिटिकल पर्यटन। अगर कहा जाए यहाँ की भाषा में, बिहार और झारखंड की भाषा में, तो पटना आए हैं पॉलिटिकल पर्यटन कर, पर्यटन करने। लिट्टी चोखा खाएंगे और ख्याली पुलाव बनाएंगे।
और फिर अपने अपने रास्ते चले जाएंगे और मोदी जी के मुकाबला करने वाला व्यक्तित्व तो उनके पास कोई नहीं है।
आज 13 से भी ज्यादा राज्यों में विपक्षी दलों की सरकार है। Congress लगातार सिमटती जा रही है। ये सही है कि हाल ही में कर्नाटक की जीत से Congress का हौसला बुलंद है। 23 जून को नीतीश कुमार की पहल पर विपक्षी दलों की बैठक तो सफल हो गई, लेकिन देखना होगा कि Congress क्षेत्रीय दलों के नेताओं के साथ किस प्रकार का समझौता करती है। News Wing के लिए रांची से मनीष झा की रिपोर्ट।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। पहले भी बोला था, अगर घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
तो आप भी दिखा सकते हैं अपनी हीरोपंती टफकॉन XT के साथ।